Thank you sir. इसको एक यूनीक आइटेंटिटी देने के लिए यह हम यह कोडिंग सिस्टम यूज करते हैं। और एक बार हमने code डेवलप कर लिए हर एक चीज के code बना लिए कुछ भी हो सकता code कोई hard and pass tool नहीं है इनके लिए बस यूनिक होने चाहिए हो अब देखियो मेरे पास जाता है कल हमने देखा था वी लुक अप वी लुक अप की एक limitation थी वो left to right data को search कर सकता है right to left नहीं मतलब अगर इसके यहाँ पे कुछ details हूँ तो हम उसको नहीं get कर सकते तो आईए कुछ functions देखते हैं उससे पहले मैं आपको वी लुक अप में थोड़ी सी और tricks दिखाता हूँ such as यहाँ पे कुछ IDs ले लेते हैं यह मैंने control के साथ प्रेस करके इनको अलग-अलग select किया है click करता गया तो मेरे different selections हो गए और control C मैंने कर दिया अब जहाँ भी मैं इसको paste करूँँआ वो एक साथ paste करूँआ तो सर वी लुक अप एक बार refresh कर देता हूँ वी लुक अप में हम लेते हैं look up value कि क्या ढूणना है table array किस में ढूणना है column index column index के वाती column की position होती है हमारे तो name जो है second पे है तो हम second डालेंगे then हमेशा लेते हैं false या zero ठीक है जी इसमें locking का ध्यान रखते है freeze कर लेते हैं columns को अब क्या करना है मैंने अब देखिए column लगाने बार बार इसको drag करना और फिर जाके edit करना column index वो भी एक tough job है मलब आपके पास column जाता हो तो column index लगाना भी दिमाग खराब करने का का तो क्या कीजिए आप select कर लीजिए यह जितने भी आपको column index जानने है इनको curly braces में डाल दी दिये separated with comma यहाँ यह K2 गलत आगे तो यहाँ curly braces के अंदर मैंने दे दिया 2 3 and 4 ठीक है जी अब मुझे क्या प्रेस करना है कीबोर से control shift enter एक बार में हमारे column index लग ज़ए इसमें क्या हुआ दो column index इसमें यहाँ we look up के formula में इधर return किया तीन जो है यहाँ पर return किया और चार यहाँ पर return किया इसमें यह value अलग अलग आई तो इसमें खास बात क्या होती है एक बार में हमारा we look up लग जया इसको ड्राइग कर जीजिए एक साथ ठीक है जहीं अब क्या करते है वी look up को छोड़के कुछ और करते है अब यहाँ पर product और डाल लेते दूसरी साइट डाल वाँ जहाँ we look up value ने गेट कर सकता है अब बॉर्डर्स लाने के लिए क्या करता हूँ मैं alt hba यब आपने बॉर्डर्स की class ली होगी छोटकट्स की तो उसमें यह बताया होगा alt दवा के hb then a फटा फट बॉर्डर्स हा जाते है अब क्या करना है मुझे उधर वाली value लेनी है इसमें क्या करेंगे lookup टाइप करेंगे फी lookup की तरह यह मारे पास एक function होता है lookup lookup function हम use करेंगे lookup value इसमें भी इसी की तरह से यहां से लेंगे ठीक है जी then यह पूछ रहा है lookup vector कि किसमें lookup करना है इसमें क्या है हमें पूरा column से पूरा table select करने के बज़ाए simple एक row select करने है जिसमें उसमें lookup value धूद दी है और क्या कर सकते है then result vector result vector का है हमारा इसके बगल में यह select कर लिए है ठीक है जी यह आ गया आपका तो यह भी lookup की limitation को अलग अलग कर देता है अब इसमें क्या क्या fix कर सकते है अपना एक तो lookup vector को fix कर लेते है और lookup value को fix कर लेते है result vector जो है वो change होता रहेगा इसको मैं drag करता हूँ कि यहां पर मुझे क्या करना है city का चाहिए तो मैं इसको ड्रैक करके लाके city पर डाल दूँगा इसको अब ड्रैक करूंगा तो यह आगे बढ़ जाएगा sales आजाएगी यहां पर product डाल देता हूँ कर देता हूँ कर देता हूँ कर देता हूँ कि यह मेरे पास data आगे तर ड्रैक कर लेता हूँ कि मैंने हर बार क्या किया result वेक्टर चेंज कर दिया जो यह रिजल्ट वेक्टर है हमारा यह यह चेंज करता रहा है तो वी लुक अपके बजाए आप लुक अप भी यूज कर सकते हैं उसके अलावा क्या कर सकते हैं एक हमारे पास function होता है match और एक होता होते हैं match लुक अप एल्यू भी लुक अप एरे दिया लुक अप एरे में क्या है कि हम यह खाली एक ही रो सिलेक्ट करते हैं जिसमें ढूड़ना होता है उसे तो आईडी का मैंने सिलेक्ट कर लिया देन यह पूच रहा है है match टाइप इसी तरह excel की तरह ही इसमें होता है तो exact match हम 0 ले लेते हैं अब इसमें return किया 3 3 का वतलब क्या है कि यह इस index में 3rd position पर है 1st पे employee ID 2nd पे E001 E002 3rd पर है तो यह क्या करता है हमें position गेट करता है इसके अंदर से कि कौन सा किस position पे है पूंसी ID किस position पे है यह हमें दे रहा है ठीक है जी अब क्या करेंगे index position पर मिल गए और इस position के कौन सी value उसको जानने के लिए index का formula लगता है तो index के formula में मैंने क्या किया पूर result vector में जो मैंने row दी थी वो दे दी जो result के लिए मुझे यहाँ पे चाहिए जैसे मान लीजे city चाहिए तो मैंने city ऐसे select कर दी and row number जो है हम यह match के formula से उठाएंगे चीक है जी यह आगया चीक है जी दोनों कोई functionality समझ गये आप क्या कर रहा है match क्या कर रहा है पहले id look up कर रहा है इसमें से position दे रहा है कि third position पर है and then index क्या कर रहा है कि किसी भी index में से उस position को get कर रहा है index में जो हम देते हैं वो मान लेते हैं कि result हमें यहाँ से लेना है अब match index को करते हैं combined यहाँ मैंने match लगा रखा है तरे question हाँ जी तरे question है यहाँ जी बताई यह आप जिरह जो ई तक जो data आ रहा है ना उसको थोड़ा एक line नीचे करेंगे इक का cut करके नीचे paste कर दे यह जो data आ रहा है product sales वाला ना यह one से शुरू हो रहा है ना row number one उसको two to paste करेंगे शुरू करेंगे अच्छा अच्छा हाँ जी अब यह जो अब वो sir row number बता रहा है actually इसका actually मैंने जब पुरा जो है वो शायद उसका row number बता रहा है yes क्योंकि मैंने जो select कर रखा है उसको full column कर रखा है था हाँ इसमे अगर आप उसको change करें अगर माल लीजिए मैं ऐसे करता हूँ ठीक है जी इसमें क्या करेगा तब उसका index position बताएगा तो फ़र हमें इसमें यह ध्यान रखना है कि जो index का जो position है वो भी वही से start होनी चाहिए सिटी भी ऐसे ही लेंगे ठीक है सर तभी exact result दिखाएगा otherwise आपका result बदल जाएगा ठीक है जी अब क्या करते हैं match और index को एक साथ लगाते हैं match का formula हमने लगा देखा look up value किसमें look up करना है और exact match के लिए zero अब क्या करना था index में हम array में से row position इसमें से ले रहे थे मैं index का formula लगाता हूँ और इसमें पहले array select कर लेता हूँ the name के लिए यह array है पिल कॉमा और यह match का formula row number गेट करने के लिए हाँ इसको इस हिसाब से freeze भी कर लेते हैं मैं अपने यह result वाले को नहीं freeze कर रहा हूँ क्योंकि drag करूंगा तो यह मेरा इसके साथ आ जाएगा तो मेरा purpose solve हो जाएगा ठीके जी इसको जो है मैं fix करूंगा जहां से मैं अपना यह ID look up कर रहा हूँ इसको fix कर देता हूँ ठीके जी अब मैं इसको drag करता हूँ आगे आगे रिजल्ट यहां देखें क्या error दे रहा ओके हाँ उसमें पुझे column fix करना जरूरी था row नहीं fix करनी थी बट column तो करना ही था ठीक है जी तो column मैं यहां से fix कर देता हूँ और जब F4 प्रेस करेंगे बार-बार तो यह अलग-अलग option दिखाएगा आपको तो मुझे क्या करना है column fix करना है और नहीं row fix करना है column नहीं करना तो रो के आगे मैंने dollar लगा दिया मैंने ड्रैग किया पूरी value आ गई अब क्या करूंगा दिखिया जब name city sales एक जैसे हो तो गेट करना असान है हम यह ग्रैगिंग के तुरू ले लेते हैं माले पूर्शन और है हाँ कि सर इसमें जो एक column number भी आ रहा है actually index में index में optional जो है हाँ उसको मैं बताऊंगा इसको मैं आपको आगे बताऊंगा हलाकि क्या होता है reference यह row number column number जो index के अंदर हम जो data लेते हैं उस data को इस तरह से बड़ा कर सकते हैं और column number के तुरू column decide कर सकते हैं कि वो column कौन सा होगा ठीक है जी यानि कि अगर मैं इसको मैंने data को अपने fix कर दिया इसको fully fix कर दिया तो मैं यहां पे आगे index number डाल सकता हूं इसमें कि one चाहिए two चाहिए पर selected data में कौन सा column index होगा जैसे name इसके लिए first index होगा ठीक है जी तो इस तरह कैसे कर सकते हाला कि जब तक जरूरत नहीं है मैं उसको वैसी यूज नहीं करूंगा इसी तरह से करूंगा जैसे मैं कर रहा हूं अब क्या करते हैं थोड़ा सा डाइनमिक बनाते हैं सेल्स मैंने यहां लिख दी सिटी यहां लिख दी तो सेल्स यहां होनी चाहिए ना माली जी इस तरह से column उल्टे फिल्टे अब क्या करना है जहां मैं column index position आती है इस फॉर्मूला को match index में क्या है कि अगर आपका प्रोड़क्ट आ रहा है तो match index का फॉर्मूला आपके यहां वर्क कर सकता है आपको बस यहां पर जो है result का जो है वो उस पर लेके जाना है यह वहां भी देतेगा तो वी लुक अप की तरह ही यह वी अच्छे से वर्क करेगा आप क्या करते हैं अपने वी लुक अप पर वापिस चलते हैं अब आपने match का formula देख लिया कि यह हमें index position गेट करता है अब देखिए match की एक खास बात और है match किसी भी दिशा में index position गेट कर सकता है आपके selected data में तो मैं क्या करूंगा match लगाया मैंने माल लीजे e id को get करता हूँ किस में से इस में से heading में से heading get कर रहा हूँ match type 0 तो यह मुझे क्या दे रहा है index position यही चीज़ता हम column index में डालते हैं तो मैं अब क्या करूंगा we lookup के अंदर यह function column index में यह function built करूंगा we lookup मैं lookup value select की वह ने then table array select किया f4 then column index में क्या करूंगा मैं match लगा दूगा match में lookup value क्या करूंगा ऊपर वाली heading करवाऊंगा और heading में मुझे क्या fix रखना है row column नहीं क्योंग मैं drag करूंगा तो sales city अपने आप उपर से heading उठानी चाहिए ठीक है जी then lookup array क्या रहेगा उसका यह उपर से यह heading रहेगी इसमें data selected है TID से लेकर sales तक product नहीं लूगा तो कि उसमें work नहीं करेगा इसमें मैं इसको क्या करूंगा fully fix करूंगा then match type 0 लगा दूगा अब क्या बचा हमारा column index का purpose solve हो गया इसमें match के function के तुरू change look up मैं false दे दूँगा अच्छी तरह से मैंने freezing किये अब क्या है कि मैं खली drag करूंगा इसको यहां तर कि अपने आप result देगा अब देखिए क्या होता है इसमें मार ली जे name मैंने यहां paste कर दिया तो यहां आगया sales मैंने यहां लिख दी तो यहां sales आ जागी city चाहिए तो मैं city type कर दूँगा यह आ जाएगी ठीक है जी name sales अपने आप आपका result चेंग हो गया यह dynamic भी look up हो जाता है ठीक है जी तो आपका यह बार बार column index लगाने का चक्कर ही खतब हो जाता है अब माली जी इस formula को मैं थोड़ा सा ड्रैग करता हूं यह error सी दिखते हुए आपको अच्छी नहीं लग रही है ना error थोड़ी expertise सी लग रही है हाला कि जब आप यहाँ पर डालेंगे अपनी ID तो आपको result गेट कर रहा है पर यह error हम चाहते हैं कि नहाएं तो उसके लिए क्या करेंगे इस error का formula इस पूरे formula के लगा देंगे आगे इस error का formula लगाया इस error का formula यहाँ लगा देंगे तो if error if error में जो value section में होता है अगर इसमें कोई error generate होती है जैसे यह error generate होती है तो आप दूसरा parameter देए सकते है value if error मतला पकर error आए तो क्या करना है मैं क्या करता हूँ blank कर देता हूँ double inverted comma अब मैं क्या करता हूँ इसको drag करके down कर दिया लागा अब यहाँ पर कोई error नहीं है पर formula है जैसे ही आप formula type करेंगे तो value आने शुड़ी होता है तो value आने शुड़ी हो चाहिए तीक है जी अब इतरर का और क्या use हो सकता है अब इस product प्रोडक्ट का अटा रेते है इतरर का और क्या use हो सकता है जैसे आप माली जी आपका यही टेवल है कुछ और बनने हैं इनमें id थोड़ी सी different कर देते हैं यह id 10 से 17 तक यहाँ है इनका कुछ पार्ट कीज़ कर लेते हैं और यहां लगा लेते हैं अब हमारा formula तो लगा हुआ है क्या कर सकते हैं इसके अंदर हमें इन दोनों में से लेना है तो इसके लिए क्या वी look up लगेगा हमारा इसके लिए भी यहां पर हमें वी look up लगाना पड़ेगा इस टेबल में पर आप वी look up एक ही टेबल में लगा सकते हैं अब क्या करेंगे जो यह आपका value if error का पार्ट है यह if error का पार्ट है यहां पर वी look up लगा दीजिए तो आप दो शीट से वादब दो टेबल से या चीट में भी हो तो भी वहां से data कर सकते हैं एक लिए पर यह लगाते हैं एक ब्लैंट की जगा पर मैं दूसरा वी look up लगाते हैं इसमें क्या होगा यह वी look up होगा look up value होगी हमारी same होगी fix कर देता हो table array जो होगा मेरा यह होगा table array को freeze कर देता हूँ column index में मैं वही match का function लगा सकता हूँ जो मैंने यहां लगाया था यह वाला इदर लगा देना है यह match का function आप इसकी इसकी क्या वही heading में लगाएं इसमें अगर heading different भी यह वाले यह से लिया है तो इसमें मैंच का function लगा देता हूँ मैंच में इसे यह ढूनना है इसको down कर देता हूँ ताकि बिठाई दे मैंच में मैंने क्या किया row fix कर दी heading जो है मैंने इस बार यहां से ले दी यहां की heading के लिए इसको इसको मैंने fix कर दिया इसमें 0 exact match के लिए then false and bracket goes तो इस formula का ब्रैक कर लेते पर यह देखे यहां पर क्लिपता क्या error दिखा रहा है यहां पर दूसरा formula error दिखा रहा है यह वाला भी लुका पर तो इसमें भी एक इस error लगा दीजिए इस error हमने यहां पर देदी और यहां पर blank देजिए ठीक है जिए यह आ गया अब आपका यह दोनों जगे से data उठा सकता है अब कितनी भी शीट इसमें मैंटर्स से बिल्ट कर सकते है समझ में आ गया है यह आप ऐसे इसमें दो शीट में तीन शीट में कहीं भी वी लुका फिट कर सकते हैं अब देखिए इसमें क्या होता है एक और example देता हूँ आपको इसी चीज़ के अब यहां तक तो अब लियर है और फंक्शन देखेंगे इस पीलुक अपके तहरा हम काम करते रहेंगे इस बिलुक अपने बहुत सारे एक ग्रम करें इस पड़िया जा सकता है बड़े सारे मेटड लगाए जा सकते हैं तो हमने में अच देख लिया, लुक अप देख लिया वी लुक अप देख लिया, एक फंक्शन बचा ज़़े सब्सक्पट है इसमें एक रोज फंक्शन है और एक कॉलूम्स फंक्शन है इसको मैं आपको बाद में दिखाओंगा बड़ वैसे ही क्या करता है रोज का जो फंक्शन लगाते हैं कल मैंने रोव बताया था और यह रोज है तो आप जब सिलेक्ट करते हैं कोई भी कि एंटर करते हैं तो यह आपको नमबर आफ रोज देदेता है इसी तरह कि मतलब टोटल कितने कॉलंड से हैं और या कितनी रोज हैं यह फॉर्मूला आपक एक जिज़े यूज़ करते हैं, एरे के अंदर, एरे जब फर्मूला में पढ़ाँगा, तो इसमें इनका यूज़ दिखाऊँगा, अब बसता है, आपसेट फर्मूला, आपसेट भी बहुत काम का फर्मूला है, अब आपसेट फर्मूला में क्या करते हैं, एक जनरली कोई भी नंबर, नंबर ले लेते हैं, कोई भी, अभी आप लोगोंने इंडेक्स और मैच करे थे जिस जैसे इंडेक्स में जो है, पसेट फर्मूला में जो भी बहुती है, वो गीरो से स्टार्ट होती है, तो देखते हैं, offset का formula लगाते हैं, offset, इसके अंदर लेता है reference, reference जो होता है आपका, इसका starting point होगा, row column का starting point होगा data का, तो reference मेरा set कर दिया, मैंने a1, इसको मैं mostly 60 कर देता हूँ, अब इसमें row column लेता है, यही चीज़ VBA में भी काम करती हैं, offset का formula इसी सिद्दानत पर काम करता है, तो अगर मैं देता हूँ, zero row, zero column, तो यह क्या करता है, मुझे first value दिखाता है, zero row, zero column, ऐसा करते हैं, इसके row और column हम यहाँ से ले लेता हूँ, नीचे मैं दे देता हूँ, row and column, इसका reference है, यहाँ से ले लेता हूँ, row को मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ, column को मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है जी, तो जो हम बात करने है, zero row और zero column की, तो मुझे यह value दिखाता है, अब क्या करेंगे हम row में एक नीचे उतर आएंगे, एक नीचे उतर आएंगे, 23 दिखा रहा है, यहाँ से, column में एक आगे बढ़ जाता हूँ, 81 दिखा रहा है, row column एक एक बढ़ जया, zero position की, first, first, यहाँ से, यह column का से, दो column, दो लिखता हूँ, तो second column दिखाएगा, यह भी जो भी calculation कर रहा है हमारे reference point से कर रहा है, जो कि हमारा यह selected है, तो यहाँ से, दो column, पहले यहाँ है, एक row, यहाँ है, ठीक हैंगे, third row कर देता हूँ, तो यहाँ से क्या करेगा, zero, one, two, three, in column, one, two, तो यह result आपको यहाँ दिखा रहा है, यहाँ है, अब offset की इतनी functionality जो है, हम हमेशा VBA में use करते हैं, चलिए जो Excel में use करते हैं, offset का वो देखते हैं, offset के बाद, अब आप लोग मान गए कि एक position ले लिए इसने यहाँ, अब इसमें जो height and width है, height and width क्या करता है, दो parameter और है, इसके अंदर जाता हूँ, height and width, तो height and width में यहाँ लिख देता हूँ, height and width, अब जो मैंने height and width दिया है, अगर मैं देता हूँ, height and width दिखा रहा है, इसको मैं उठा के यहाँ रख देता हूँ, यहाँ देखने में ज़्यादा हूँ, height and width दिखा रहा है, अब इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, value मैं locking करके हर जगह, यहाँ जहां से reference ले रहा हूँ, मैंने यह select करके इसको इस तरह से, F2 करके Ctrl Shift एंटर कर दिया, अभी मैंने height width 11 ले रख दिया, मैंने array लगाया है, अब मैं क्या करता हूँ, width 2 कर देता हूँ, अब देखी क्या आ रहा है, जिसमें मैंने 2 किया, इसमें क्या किया width ऐसे बढ़ा ली, और height मैं कर देता हूँ 2, तो यह जो value यहाँ पर थी वो इतना select कर दिया, मतलब 2 इदर 2 नीचे, अब यह 0 से नहीं हो रहा है, height width 0 से नहीं हो रही है, वो पहली position को एक ही मान रहा है, ठीक है जी? इंडेक्स जो है वो row column में use करता है reference के बाद, मतलब जैसे 0 से जो start करता है वो reference के बाद जाने के लिए करता है खाले, पर यह जो height width है, 2 का मतलब है 2, सीदा सीदा 2 का मतलब 2 ही है, height मतलब 2, 2 cell नीचे में 2 row select, width में मतलब 2 column, ठीक है जी? अब मैं थोड़ा सा column कम करता हूँ, अब कहां आ गया यह? 64, column कम कर दिया मैंने, यहां से आया 0, 1, 2, 3, 3rd row, 1 column, अब यहां से मैंने दिये 2 height यह, और 2 width यह, अब आ लिजिये मैं इसके 3 width के देता हूँ, तीन value दिखाने लगा, तीन column हो गए इसके, शार height कर देता हूँ, यह data, अब basically हम यह कर क्यों नहीं है, यह तो मैंने array formula के दिखाया, आपको कि इसका impact क्या आता है, हम क्या करते हैं, इस formula के बाहर, एक sum का formula लगा देता हूँ, यह फिर इस formula को copy कर लेते हैं, पूरा पूरा, और यह formula यहां पर मैं sum लिखके, sum करके अंदर डाल देता हूँ, और इस पूरे data मैं भी sum लगा देता हूँ, पर error की जानने के लिए कि इसका sum क्या आ रहा है, मैं एक formula लगा रहा हूँ इसमें, इस error का जानने के लिए कि इसके अंदर क्या error है, तो true आएगा, तो मैं उधर zero दे दूँगा, false आएगा, यह मैं एक error formula लगा रहा हूँ, बस खाली इसको sum करने के लिए, आएगा रहा हूँ, पर आएगा रहा हूँ, आपको कि किसी ही यूज करते हैं, और false में मैं क्या करूँगा, यही range देते हूँ, sum वाली, यह sum हटा देता हूँ, sum नहीं करना, खली यह range देते हूँ, sum मुझे करना बाहर लगा देना, मैंने एक different formula लगाया, इस formula में क्या लगाया है, मैंने error यहाँ से reference उठाया है, अपनी यह range देता है, यह sum के लिए, यह सब जो मैंने इसमे एरे formula लगाया, क्योंकि पहले यह error दिखा रहा था, तक जैसे ही मैंने क्या किया, कि जैसे ही error आए, जिस column में, जिस column में, जहाँ error आ रही है, वहाँ 0 से replace कर दे, तो इसमें 0 से replace किया, then हमारा sum function कल गया, that's why यहाँ पर कर पा रहा है, और यहाँ पर क्या किया, मैंने पूरा का पूरा formula ले लिया, यहाँ डारेक्टी sum कर दिया, यहाँ पर क्योंकि error नहीं आएगी, क्योंकि यह range ही उतनी दे रहा है उसे, यह तो मैंने ज्यादा select कर रखा, इसलिए दे रहा है, और formula को क्या return कर रहा है, सिर्फ इतना portion जिसमें value है, इस वज़े से यहाँ पर sum कर पा रहा है, और यहाँ पर तो इसे range का idea नहीं हो रहा है, यह पूरा ही ले रखा है इसमें, तो मैंने SNA को 0 से replace करा दिया, तो मेरा दिखाने का मकसद क्या था, दो दो किया, तो यहाँ यह क्या करता है, जो भी आपका data है, उसको आपको इतनी range दे देता है, इतनी range निकाल के दे देता है, अब उस range से क्या कराया है, मैंने sum कराया, उस range को मैं किसी भी calculation के लिए use करा सकता हूँ, एक्सल में भी, एडवांस एक्सल में, इसके लिए VBA की जड़रत नहीं, तो जब मुझे कुछ selected range देनी हो, मैं चाहता हूँ, डाइनमिक करता हूँ उसके, डाइपोर्स वगरा, तो मैं offset का formula इसलिए use करता हूँ, ठीक है, offset का कुछ clear हुआ, आप लोग को, इसके और use कर पाएं तो अच्छा है, offset का आप जो है, सीधे सीधे dashboard में use करेंगे, बाकि आप जैसे, आप देख रहे हैं कि रोको अलम के बेस पर जैसे यह value return कर रहा है, तो आप इसका index के साथ, यह match के साथ use कर सकते हैं, index में आप इसका use कर सकते हैं, index की बजाए offset भी use कर सकते हैं, वहाँ आपको height width की जरूत नहीं, direct जैसे मैंने कोई value ढूननी है, माल लीगे, first वाले में मैंने ढूनना है, 16 inch, और मैं चाह रहा हूँ, इसके आगई यह वाला data get करके दे दे मुझे, तो match में लगाऊँगा, इसके अंदर look up area यह आगई मेरी, look up area मैंने यहां से select कर लिया, और match type 0, तो इसमें मुझे index position get करके दे दी, अब offset मैं क्या करूँगा, reference जो है, अपना यहां set करूँगा, और row जो है, मैं यहां से, कौन सी row और कौन सा column, तो row जो है, मैं second row में से result चाहता हूँ, directory यह इसे ही चाह रहा हूँ, उपर चाहें तो इसको column index की तरह automate कर सकते है, heading wise, और जो, no, no, row जो है, मैं यहां से get करूँगा, column जो है, मैं वहां से get करूँगा, second में से जा रहा हूँ, से second, यह column को आप automate कर सकते हैं, अब इसमें क्या हो रहा है, एक चीज़ देखिए है, यह मेरे को 15 के आगे यह है, तो यह मुझे 60 दिखा रहा है नीचे वाला, वो एक का difference दिखा रहा है मुझे, यहां पर, यहां पर जब भी ऐसा पुछाए, तो इसको कर दीगे, यह –1, आपका exact work करेगा आप, ठीक है जो, माइनस वन करना जुरूरी है, क्योंकि यह 0, 1, 2, 3 ऐसे count करता है, index जो है, 1, 2, 3 करके count करता है, otherwise आप इसका data selection reference जो है, एक बढ़ा की करता है, आपको माइनस करके देना पड़ेगा, यहां पर जो, मैं गेट कर रहा है, तो इस जगे भी आप इसका यूज कर चकते है, offset formula का, तो यह था हमारा look up and references का session, हमारे look up and references के सारे formula हो गए है, बाटी जो हम करेंगे, आप उसको देखीगा, we look up के उपर सबसे powerful video है, आपने अगर वो देखके समझ लिया है, अगर आपके पास time है, जैसे कल पर सो, तो आप 26 example, या 26 we look up करके सर्च कर देगा, इसके अंदर यह आ रहा है, we look up function, beginner to advance, 26 example, यह गंटे के वीडियो है, पूरा we look up के उपर यह, इसको देखीए, आपका we look up बहुत strong हो जाए, इसमें हर उस तरह का example है, जो मैं क्या बताऊंगा, मेरे से भी ज़्यादा, बहुत high level का example है, और इसी तरह से index match का भी function है, beginner to advance, ठीक है, जी, Excel is fun के अंदर आता है, Excel is fun है इसका author है, तो इसको देख लीजेगा, इसके अंदर आपके काफी सारे doubt जो है, reference formula के खतम हो जाएगी, बहुत ही powerful video है, ठीक है है, अब करवाने को तो मैं भी 26 करवा दूँँ, पर पूरी class इस पर चली जाएगी, जब easily available है, that's why I am suggesting you, to do this, okay?